रात बहुत बहुत मुबारक हो। तो अब chand raat ख़त्म होने वाली है, पर मेरे काम अभी ख़त्म नहीं हुए। काम जो है ना वो पौने पाँच हो रहे हैं, तो मैं कह रही हूँ आधा घंटा या पौना घंटा क्या सो, छः बजे।
अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब हम सब भी खैरियत से हैं और आप सबको chand raat बहुत बहुत मुबारक हो। तो जनाब इस वक्त हो रहे हैं रात के पौने तीन बज रहे हैं और इस वक्त मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि मैं किचन में हूँ। सारा रमज़ान, सहरी, अफ्तारी आप लोगों ने मुझे किचन में देखा और chandraat और ईद में भी अब मुझे लगता है आप लोग मुझे किचन में ही देखेंगे। तो जनाब इस वक्त सुबह नाश्ते की तैयारी हो रही है और मैंने रख दी है पाए बनने के लिए, उसकी रेसिपी भी आगे आपके साथ शेयर करूंगी। और इस वक्त जो है ना मैं lab e shireen जो है ना वो बनाने लगी हूँ। तो सबसे पहले जो है ना मैं उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ और बाहर से जो आवाज़ें आए ना उसको इग्नोर करना है। चलिए सबसे पहले ना lab e shireen की तरफ चलते हैं।
मेरे घर वालों की पसंदीदा जो स्वीट डिश है ना वो है lab e shireen। तो यहाँ पर जनाब मैंने कस्टर्ड बना लिया था और उसको मैंने ठंडा कर लिया और उसके बाद उसमें मैंने ब्लेंडर को चला दिया ताकि ये क्रीमी फॉर्म में आ जाए। और रफ़ान फ्लेवर का जो है ना मैंने कस्टर्ड बनाया था। और उसके अंदर अब मैं जनाब डाल दूँगी दो क्रीम के पैकेट और फिर उस, अ, तीन भी जा सकते थे क्योंकि ये पाँच किलो दूध मैंने लिया था तो मैंने दो डाले हैं। और फिर इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया कंडेंस मिल्क। अगर आपने कंडेंस मिल्क नहीं डालें तो फिर आप क्रीम ज़्यादा इसमें डाल दें। और फिर इसको बाद दोबारा से इसको हम ब्लेंड करेंगे कि ये एक अच्छा सा जो है ना क्रीमी, अ, फॉर्म में आ जाए। और फिर उसके बाद मैंने इसके अंदर केले और जो सेब है ना वो कट करके वो डाल दिए। और अब जाएगा इसके अंदर कलरफुल सेवइयाँ और फिर इसके बाद जाएगा इसके अंदर फ्रूट कॉकटेल। और फ्रूट कॉकटेल के बाद आपके पास जो, अ, पड़े हुए हैं ना मेवा जात वो डाल दें। मुझे इसके अंदर किशमिश बहुत अच्छी लगती है, वो मैंने इसके अंदर डाल दी। इसके अंदर अब जा रहे हैं बादाम, बादामों का छिलका उतार के फिर आपने उसको जो है ना कट करके ना वो डाल देगा। और फिर अब इसको कर लेंगे हम अच्छा सा मिक्स। और अभी कुछ थोड़ा सा चीज़ें और बाकी है जनाब, अभी जेली बाकी है। अब इसमें हम कलरफुल सी जेलियाँ डालेंगे। तो मैंने ग्रीन और जो है ना रेड कलर की जेली इसमें डाली है। येलो, अ, मैंने मंगवाई थी, मिली नहीं, अगर येलो भी मिल जाती तो बहुत अच्छा सा कलर आ जाना था। तो जब बस अब इसको आपने डिश आउट करना है और इसको रख देना है फ्रिज में तीन चार घंटे के लिए। और ठंडी ठंडी lab e shireen आपने ना ईद की नमाज से पहले ही खा लेनी है और ये बहुत अच्छी और बहुत टेस्टी बनती है।
बस जनाब chandraat ख़त्म होने वाली है, पर अभी मेरे काम ख़त्म नहीं हुए। लेकिन ये है कि, अ, किचन का काम जो है ना वो ख़त्म हो गया। बस अभी कपड़े प्रेस करने हैं तो वो करूँगी, कपड़े अपने और हसन के प्रेस करने हैं मैंने, और, अ, मियाँ साहब के तो हुए हुए हैं प्रेस। और फिर सुबह ईद की नमाज़ पढ़ने जानी है, उसकी थोड़ी बहुत तैयारी करनी है। और अब तो साढ़े तीन हो रहे हैं, अब समझ नहीं आ रही कि सोऊं कि ना सोऊं, अ, क्योंकि हम लोगों ने तकरीबन जो है ना घर से साढ़े छः बजे निकल जाना है ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए।
मैं जो है ना lab e shireen को रखती हूँ फ्रिज में और फिर उसके बाद जो काम करना है ना वो आपके साथ शेयर करती हूँ। चले जनाब पायों की सूरत हाल को देखते हैं कि पाए कहाँ तक कर पहुँचे हैं और पाँच छः घंटे हो गए हुए हैं इसको रखे हुए और मुझे तो लग रहा है गल गए हैं, लेकिन अभी भी मैं इनको जो हूँ ना एक डेढ़ घंटा और रखूँगी पकने के लिए। और आप इसकी रेसिपी देखेंगे मैंने किस तरह पायों को रखा है पकने के लिए।
पाए बनाने का हर एक का तरीका मुख्तलिफ़ होता है। तो जनाब मैं इस तरीके से जो है ना पाए बनाती हूँ। यहाँ पर मैंने कुछ गरम मसाले ले लिए हैं और जिसके अंदर तेज़पात है, जिसके अंदर साबुत सूखा धनिया है और जिसके अंदर छोटी और बड़ी जो है ना इलायचियाँ हैं, जिसमें सौंफ है। सौंफ का इस्तेमाल इसमें मैं तो लाजमी करती हूँ और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके अंदर साबुत जनाब हैं काली मिर्चें और इन सबको मैंने इकट्ठा कर लिया और इसका इस्तेमाल मैं आपको आगे जाके बताती हूँ कि कब करना है। चलें अब पायों की कुकिंग की तरफ चलते हैं। पतीली में मैंने ऑयल डाल दिया और यहाँ पर मैंने पाँच छः प्याज लेके उसमें थोड़ा सा पानी डाल के ना उसको ब्लेंड कर लिया है और अब मैं इस प्याज को ना फ्राई करूँगी। और फ्राई आपने इस तरीके से करना है कि इसका हमने मीठापन जो प्याज का है ना वो ख़त्म करना है, कलर हमने इसका चेंज नहीं करना। और भुनाई करने के बाद इसके अंदर जनाब डाल देंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट और फिर लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद फिर इसके अंदर हम डालेंगे पाए और फिर हम पायों को प्याज और लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ अच्छा सा भुनेंगे। जितनी नॉलेज पायों की मेरे पास है ना, मेरी कोशिश है कि मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। अच्छा, जब पाए आते हैं ना तो मैं उनको किस तरह धोती हूँ, उसकी एक अलग सी एक स्मेल होती है, उसको मैं इस तरह धोती हूँ कि आपने पतीली में पानी डालना है खुला और पाए उसमें डाल देने और फिर जो उसके लहसुन पीस के ना आपने वो डालना है और उसको आपने एक उबाल डालना है और जैसे ही आपको एक उबाल आ जाएगा तो वो पानी आपने फेंक देना और दोबारा से जो है ना पाए आपने धो लेने। उससे काफ़ी हद तक जो है ना पायों की जो एक स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। अगर पायों की स्मेल खाने में आ रहे ना तो फिर तो थोड़ा नहीं खाए जाते, अजीब लगते हैं पाए। अच्छा, और दूसरी जो ऑथेंटिक इसकी जो रेसिपी है ना उसमें जो है ना टमाटर नहीं डलते, उसमें जो भुनाई होती है ना वो दही के साथ होती है। तो अच्छा जनाब पायों की अच्छे से भुनाई हो गई हुई है। उसके अंदर बेसिक जो मसाले जा रहे हैं ना वो जा रहा है नमक, सुरख मिर्च, सूखा धनिया पीसा हुआ जाएगा और इसमें जाएगी हल्दी जाएगी। अच्छा, इसमें टमाटर नहीं जा रहे तो इसके लिए हम इसके में डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि हमारी जो पायों के ऊपर का जो तरी है ना वो ज़रा अच्छी सी सुरख आए। और जनाब फिर इसमें काली मिर्चें पीसी हुई वो जा रही हैं और फिर इसके बाद इसमें जाएगा दही और दही के साथ हम पायों के और मसालों के साथ दोबारा से अच्छी सी भुनाई करेंगे और फिर इसके जनाब हम इसमें डाल देंगे पानी। और पानी आपने इस हिसाब से डालना है कि आपको सात आठ घंटे हल्की आंच पर पाए पकाने हैं। और प्रेशर कुकर में भी जो है ना पाए अच्छे बन जाते हैं, लेकिन जो ये ख़ुद टाइम लेते हैं ना सात आठ घंटे पकने में, उसी से इसका जो फ्लेवर निकल कर आता है। अच्छा, ये जो खड़े गरम मसाले मैंने आपको शुरू में दिखाए थे, अब इस स्टेज पर आपने ये सारे मसाले जो है ना इसमें डाल देने। इसमें तेज़पात डाल दी है और इसमें यहाँ पर मैंने जो है ना ज़ीरे को पीस के वो इसमें डाल दिया है। और अब मैं इसको छोड़ दूँगी तकरीबन जो है ना पाँच छः घंटे हल्की आंच पर पाए पकने के लिए।
जो है ना इस वक्त फुल मेरी आंखों में आई हुई है, लेकिन टाइम जो है ना वो पौने पाँच हो रहे हैं। तो मैं कह रही हूँ आधा घंटा या पौना घंटा क्या सो, छः बजे जो है ना उठ के फिर ईद की नमाज़ के लिए तैयार होना है। तो बस अब जो इस वक्त मैं काम करने लगी हूँ ना, तो यह मैं अपने लिए लेकर आई थी फेस गोल्डन शीट मास्क, ये अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। और साथ जनाब मैं आई शीट मास्क भी लेकर आई थी, क्योंकि जिससे पहले मैंने आपको बताया मैंने फेशियल वगैरह कोई चीज़ भी नहीं की हुई थी ईद पर। तो बस फिर मैंने ये दो मास्क ले लिए, मैंने कहा बस ये दो मास्क ही लगा लेंगे और हमारी ईद की तैयारी हो जाएगी। तो बस जनाब ये लगाती हूँ मैं मास्क। और मास्क लगाने से पहले मैं आपको कहूँगी कि अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो आपने क्या करना है, आपने करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और मुझे अपना ढेर सारा प्यार देना है।
शीट मास्क को मैंने फेस पे लगा के ना, मैं आप यकीन करें सो गई थी, एक घंटा सोई हूँ। और फिर एक घंटे बाद जब मेरी आँख खुली है, जब मैंने ईद की नमाज़ पढ़ने जाना था तब मैंने जाके इसको उतारी है। वैसे इतनी देर लगाते नहीं लेकिन मेरी आँख लग गई थी। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस जो है ना अच्छी लग रही होंगी। और यहाँ पर देखिए नींद की शिद्दत इतनी थी कि मैं पहले उल्टा लगाने लगी थी, फिर मैंने उसको सीधा लगाया। तो बस जनाब अब आप दें मुझे इजाज़त, अब मैं इंशाल्लाह आपको मिलूँगी ईद के व्लॉग के साथ। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अब दो मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।